नमस्कार, INBCN news की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। जनपद हापुड़ में आज प्रेस क्लब के माध्यम से पत्रकारों पर आए दिन हो रहे हमले व पत्रकार सुरक्षा कानून बनाने की मांग को लेकर महामहिम राज्यपाल के नाम उप जिलाधिकारी सत्यप्रकाश को एक ज्ञापन सौंपा गया। आपको बता दें कि इस दौरान पत्रकारों पर हो रहे हमले को लेकर पत्रकारों में रोष भी दिखाई दिया। वहीं पत्रकार की सुरक्षा हेतु कानून बनाए जाने की मांग को लेकर पत्रकारों ने जमकर नारेबाजी भी की। पत्रकारों ने ज्ञापन के माध्यम से मांग की है कि पत्रकारों की सुरक्षा को लेकर प्रदेश सरकार कड़ा कानून बनाए ताकि पत्रकारों पर हो रहे हमलों पर अंकुश लग सके। इसके अलावा पत्रकारों को सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाकर उनको पेंशन और बीमा आदि की योजनाओं से लाभान्वित किया जाए। पत्रकारों पर हो रहे फर्जी मुकदमों को समाप्त किया जाए ताकि पत्रकार अपने काम को स्वतंत्रता और निर्भीकता के साथ अंजाम दे सके।
क्या नाम है?
मोहम्मद ताहिर।
आज एक ज्ञापन दिया गया, किसको ज्ञापन दिया, क्या मामला?
आज जो है ज्ञापन दिया गया है SDM महोदय को राज्यपाल महामहिम के लिए दिया गया है और पत्रकारों के हो रहे शोषण व पत्रकारों पर हो रहे अत्याचार को लेकर एक ज्ञापन दिया गया है। आए दिन जो है पत्रकारों की हत्याएं, पत्रकारों पर झूठे मुकदमे लिखे जा रहे हैं, जिसके लिए पत्रकारों में जो है सुरक्षा की जो भावना है वो नहीं है और पत्रकारों की सुरक्षा के लिए कानून की मांग भी जो है की गई है, जिसमें अगर कोई पत्रकार के खिलाफ पुलिस भी जो है वो मामला दर्ज कर लेती है, जो माफिया हैं, गुंडे हैं, उनके खिलाफ मामला दर्ज नहीं होता है। जहां पत्रकार का कहीं नाम आ जाता है तो उसके खिलाफ मामला तुरंत पुलिस दर्ज कर लेती है। तो इसके लिए जो है पत्रकार की सुरक्षा के लिए यहाँ ज्ञापन दिया गया है। सभी पत्रकार बंधु इकट्ठे हुए हैं और उप जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया।
क्या नाम है?
मेरा नाम सुनील गिरी है।
आज ज्ञापन दिया गया है, क्या मामला है?
पिछले काफ़ी दिनों से देखा जा रहा है, पहले भी हम ज्ञापन दे चुके हैं और अभी भी देखा गया है, पिछले 8-10 दिनों में ही देखा गया है। ये पंचायत चुनाव जो हुए हैं इसमें पत्रकारों के साथ में अभद्रता की गई है, चाहे वो नेता हो चाहे वो अधिकारी हो, इनके द्वारा पत्रकारों के साथ में अभद्रता की है। हमने ज्ञापन के माध्यम से महामहिम राज्यपाल महोदय से मांग की है कि पत्रकारों की सुरक्षा के लिए प्रदेश में कानून बनाया जाए जिससे पत्रकार निर्भीक होकर अपनी पत्रकारिता कर पाए। क्योंकि आज के दौर में देखा जा रहा है एक पत्रकार, एक चाहे वो शासन में बैठे अधिकारी हो या फिर वो कोई नेता हो या कोई माफिया हो, इनके खिलाफ अगर कोई खबर चलाता है तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करता है। ये एक बड़ी समस्या है। इसी को लेकर के आज हम लोगों ने यहाँ ज्ञापन SDM महोदय को दिया है।
INBCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। बढ़ते हैं मध्य प्रदेश की खबरों की ओर।
देवास जिले के नेमावर में व्यापारियों ने अपने अपने प्रतिष्ठान बंद रखकर नागरिकों को व्यापारी प्रबुद्धजन वर्ग महानगर वासियों ने पुलिस थाना नेमावर पहुंचकर कलेक्टर के नाम एक ज्ञापन SDOP प्रशांत भदौरिया इनको सौंपा। ज्ञापन में बताया गया है कि corona महामारी के चलते जो गाइडलाइन बनाई गई है उसका बाहर से जो लोग आ रहे हैं या हत्याकांड का विरोध करने, प्रदर्शन करने, धरना प्रदर्शन में भाग लेने, वे लोग गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे हैं। इससे उनको ऐसा लग रहा है कि हमारे यहाँ corona महामारी नहीं फैल जाए। नगरवासियों के द्वारा इसके लिए उन्हें हमारी तरफ से आश्वस्त किया गया है कि पुलिस व प्रशासन द्वारा IPC के तहत एवं एक्ट के तहत जो भी वैधानिक कार्रवाई होगी, चाहे वह कोई भी हो, नगरवासियों द्वारा यह आशंका व्यक्त की गई है कि बाहर से बहुत से लोग आ रहे हैं, भीड़ में कौन कौन लोग आ रहे हैं, ऐसा संदेह आशंका बताई गई है कि कुछ लोग इस भीड़ का नाजायज फायदा उठाकर चोरी चपाटी कर रहे हैं, हमारे साथ मारपीट लूटपाट कर रहे हैं। उसके लिए उन्हें आश्वस्त किया गया है कि पुलिस पेट्रोलियम लगाई गई है और जो भी हम कार्रवाई कर सकते हैं वह कार्रवाई करेंगे। नगरवासी का ये भी कहना है कि जघन्य हत्याकांड के दोषियों को फास्ट कोर्ट में चलाकर उन्हें कठोर से कठोर सजा दी जाए।
नेमावर थाने पर आकर ज्ञापन दिया, क्या मामला है?
ये पूरा मामला जो बाहर से अलग अलग संगठन के जो लोग आ रहे हैं वो आ रहे हैं, लेकिन जो मंच के द्वारा गलत स्टेटमेंट दे रहे हैं, इससे तो दुकानदार पूरे परेशान हैं और गलत गलत अफवाहों के तरीके से वो ऐसे भयभीत होकर ऐसे लोगों को चमका रहे हैं, ऐसे ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हैं, जिससे पूरे नगरवासी, पूरे व्यापारी इससे परेशान है।
हाँ,
इसी विषय में हमने आज थाने नेमावर में आकर SDOP साहब को ज्ञापन दिया है, सर इस पर रोक लगाई जाए, जो दोषी हैं उनको फास्ट कोर्ट के तहत फांसी की सज़ा दें। हम उनके पूरी तरह उनके साथ हैं, प्रशासन के साथ है, पूरा गांव उनके साथ। जो दोषी हैं, दोषी को फांसी की सज़ा दें जल्दी से जल्दी, ताकि गांव वालों को परेशान ना करें।
बहुत बढ़िया।
वो।
आज नेमावर के कुछ प्रबुद्ध जन, व्यापारीगण और समाज के नगरवासियों द्वारा एक ज्ञापन कलेक्टर महोदय को प्रस्तुत किया गया है। इसमें उनके द्वारा एक आवेदन में ये लिखा है कि जो corona महामारी के चलते जो गाइडलाइंस लगाई गई हैं, उसका जो बहुत से लोग जो आ रहे हैं बाहर से धरना प्रदर्शन, इस जघन्य हत्याकांड को लेकर धरना प्रदर्शन करने या जो भी विरोध दर्ज करने, वो corona गाइडलाइंस का पालन नहीं कर रहे हैं। इसकी वजह से उन्हें ऐसा लग रहा है कि हमारे कस्बे में कहीं महामारी ना फैले, तो उसके लिए उन्हें हमारी तरफ से आश्वासन दिया गया है कि पुलिस और प्रशासन जो वैधानिक कार्रवाई होती है वो की जाएगी, चाहे कोई भी हो उसके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जाएगी महामारी एक्ट के तहत, IPC के तहत। और
साथ ही साथ सर, आंदोलनकारियों के लिए भय भी बना हुआ गांव के लोगों को।
गांव नगरवासियों द्वारा ये एक आशंका व्यक्त की है कि क्योंकि बाहर से बहुत से लोग आ रहे हैं तो पता नहीं इस भीड़ में कौन कौन लोग आ रहे हैं, तो उनके द्वारा एक ऐसा संदेह और एक आशंका बताई है कि हो सकता है कुछ लोग इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाकर चोरी चपाटी करें, हमारे साथ मारपीट या कुछ भी लूटपाट करें, तो उसके लिए भी उन्हें निश्वास किया गया है कि पुलिस पेट्रोलिंग और ये लगाए रखी है और जो भी होगा आगे हम इस पर निरंतर कार्रवाई करते हैं।
INBCN news के लिए देवास खातेगांव से महेश वारिया के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट। बढ़ते हैं बिहार की खबरों की ओर। सोमवार की अहले सुबह विक्रमशिला सेतु से एक लड़के ने गंगा में छलांग लगाकर आत्महत्या कर ली। परिजन के माने तो युवक पढ़ाई सही ढंग से नहीं होने के कारण उसने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। बताया जा रहा है कि सानू कुमार बाइक व चप्पल विक्रमशिला सेतु पुल से बरामद हुई है, जिसके निशानदेही पर एसडीएम ने आनन फानन में इनकी सूचना एसडीआरएफ इंस्पेक्टर गणेश ओझा को दी। एसडीआरएफ टीम ने तत्परता दिखाते हुए 5:30 बजे रेस्क्यू कर लड़के की तलाश में जुट गई है। हालांकि आपको बता दें कि विक्रमशिला पुल से आए दिन आत्महत्या का मामला सामने आता ही रहता है। फिलहाल मामला जो भी रहे, एसडीआरएफ टीम शव को बरामद करने की प्रयास कर रही है। इधर परिजन को सूचना मिलने पर विक्रमशिला सेतु पहुंच गए और रो रो कर उनका बुरा हाल है। युवक की पहचान जिले के अजय प्रकाश के 25 वर्षीय पुत्र सोनू कुमार बताया जा रहा है। एसडीआरएफ इंस्पेक्टर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि वह लड़का अगर पुल के ऊपर से इतनी ऊंचाई से छलांग लगा है तो ज्यादा दूर नहीं निकल पाया होगा। हमारी टीम उसे जल्द ही ढूंढ कर निकाल लेगी। और उनका ये भी कहना हुआ कि जिलाधिकारी जिला प्रशासन का जो भी आदेश मिलता है, हमारी टीम तत्परता दिखाते हुए उस काम को करने में आगे रहती है। एसडीआरएफ टीम खोजबीन में लगी हुई है।
उसके बाद खोजते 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 पता चला यहाँ गाड़ी लगी हुई है, तो फिर सब लोग यहाँ चले आए। फिर यहीं है सब।
कुछ पढ़ाई वगैरह के लिए टेंशन क्या करता था वो?
पढ़ता था ये लड़का।
तो उसके लिए कोई टेंशन वगैरह उसको?
और corona लेके तो सब आदमी फ्रस्ट्रेट है ही है ना भाई, उसमें ये भी फ्रस्ट्रेट रहता था। मेन पढ़ाई लेके परेशान था, घर में बैठा रहता था।
और भी कुछ बात? घर से कोई दबाव सर?
नहीं सर, कहीं कोई बात नहीं थी।
क्या नाम था उनका?
सानू,
आपका?
मेरा नाम परवेज हुआ, मैं उनका अंकल हुआ,
आप कौन हुए उनके? कहाँ के रहने वाले सर?
खलीफाबाग शाह मार्केट।
Thank you.
SDRF लगी रहे और हम लोग लगे रहते हैं। जिलावासी इस चीज़ को सूझबूझ करें कि अपने परिवार को, बच्चे को इस तरह की घटनाएं से रोके और हम लोग इस पर जागरूकता पर कार्यक्रम करते रहते हैं। ये हम लोग को भी दुखद की बात हो जाती है कि ऐसे घटनाएं कोई घट जाती है तो हम उस परिवार के साथ में संवेदना व्यक्त करते हैं। साथ साथ जितने भागलपुर के मीडिया कर्मी हैं उनको भी धन्यवाद देते हैं कि हम लोग का इसमें सहयोग करते हैं। इसके लिए मैं सभी मीडिया भाई को धन्यवाद देता हूँ।
INBCN news के लिए भागलपुर से अमरजीत सिंह की रिपोर्ट। INBCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।